आज से बच्चों का वैक्सिनेशन शुरू हो गया है, देश में 15-18 आई वर के 8 करोड बच्चे हैं, जबकि करीब 6.5 करोड इसकूली बच्चे हैं, कोविन एप पर अब तक 15-18 साल के 8 लाग बच्चों का रेजिस्टेशन हुआ है, मतलब अभी रेजिस्टेशन करीब एक 50 दी लोगों का ही हुआ है, 9 और 10 वी में 3.85 करोड बच्चे हैं, 11 और 12 में 2.6 करोड बच्चे हैं, इसी को ध्यान में रखते हुए उत्तरपूर विजिले में वैक्सिनेशन अभियान तेज हो गया है, यमना ब्यार B1 स्कूल में बनाये गए वैक्सिनेशन सेंटर के अंदर इस्कूली बच्चों के साथ साथ, बाहरी बच्चों को भी को वैक्सिन से वैक्सिनेट किया जा रहा है, इस मौके पर प्रतमपाली की प्रधाना चारे ने बताया कि इस वैक्सिनेशन कैप में 2 शिफ्टों में वैक्सिन लगाई जा रही है, जो कि morning और evening है, इस्कूल के ल कर रहे हैं वहीं और लोगों से भी आग्रह कर रहे हैं कि वह भी अपने 15-18 साल के बच्चों को वैक्सिनेट करवाए जिससे कि आने वाली तीसरी लहर दिल्ली में अपना प्रकूप ना दिखा पाए मेरा नाम है दिपांचुबाटी मेरा है 17 साल एंड मुझे अभी वैक्सिन लगी है फस्ट डोस मेरी और मुझे और कुछ भी मतलब इसके बार में डीटेल्स दिया है यह मतलब एक महीन बाद मुझे दुबार हम मतलब सेकेंड रोश के लिए बुलाए जायेगा वैक्सिन के लेगा वैक्सिन के लिए आई जाने चाहिए जो वैक्सिन लगी है आज क्या प्रकॉशन के लिए साथ बताया है क्या बता है नाम बताइए अपना माइन पीज नाज बताइए जो आज जो वैक्षिन लगी है आज कित्ती तो उमर है आपकी और क्या कुछ इसको बताए किस तरीके से पूरा सडूल रहेगा खाने पीने को लेगा है किसी कि अगले चेश्म लगी है और देंगे बता धिने को लगी है हमारे है आज मेरा पहले डोस लगा है अगला डोस लगेगा तो पिर पता शन्जाएगा और क्यों कहते हैं इसको वैक्सिन को रगड़ना नहीं और क्यों कि नाम बताओ और बताओ क्या एज है क्या कुछ कहेंगी जो आज डोस लगे पहली मैंने पिस सुवानी शर्मा, जी 16 है, मुझे आज वैक्सिन लगे और नेक्स्ट वैक्सिन है वो एक महीने बाद लगे है क्या कुछ डोक्टर ने बताए कि अगर कुछ बुखार या फीवर आता है तो क्या करना है अगर आपको उखार रहता है तो आपको पैरसिटमोल लेनी है और अगर ज्यादा मरलापना ओलमली होगा ज्यादा डढ़नी है ठीक टॉप स्टोरी बिरो के लिए डिल्ली से रवी डाल मिया की रिपोर्ट